नमस्कार दोस्तों, जैसा कि CTET की पहली क्लास हो चुकी थी थ्योरी वाली, एटमॉस्फेयर हो गया। तो उसके बाद एटमॉस्फेयर में के बाद मैंने क्या बताया था, लिथोस्फीयर। एटमॉस्फेयर पहले मैंने थोड़ी सी आपको मैं जानकारी दे देता हूँ कि भाई लाइफ कहाँ पे एग्जिस्ट करती है, मैंने ये बताया था। सबसे पहले ये हैं कौन कौन सी तीन चीज़ें हैं। एक तो jalmandal है, jalmandal, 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 वायुमंडल, यहाँ पे वायुमंडल और Sthal mandal, Sthal mandal, वायुमंडल, Sthal mandal और jalmandal. यहाँ जहाँ पे तीनों चीज एग्जिस्ट करेगी, जहाँ पे तीनों चीज होगी वही क्या होगा, जहाँ पे तीनों चीज विद्यमान होगी प्रचुर मात्रा में वहीं लाइफ एग्जिस्ट करेगी। तो मतलब ये जो बीच वाला एरिया है इसको बायोस्फीयर, ठीक है, बायोस्फीयर कहते हैं। तो बायोस्फीयर that means यहाँ पे जैव मंडल कहते हैं। ये जो मैंने कॉमन एरिया है इसको क्या कहेंगे, जैव मंडल, क्या कहेंगे, जैव मंडल, ठीक है। तो पहली वीडियो में हमने क्या पढ़ लिया था, वायुमंडल के बारे में पढ़ लिया था। आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे, आज Sthal mandal के बारे में पढ़ेंगे। Sthal mandal और jalmandal दोनों के बारे में ऑलमोस्ट हम पढ़ लेंगे। बात समझ में आ रही है? ये पिछली क्लास में हम अब यहाँ से शुरुआत करते हैं Sthal mandal. Sthal mandal, Sthal mandal में भाई पृथ्वी का एक तिहाई भाग क्या है, Sthal mandal है। यहाँ पे स्थल कितना है, एक तिहाई, और दो तिहाई कितना है, जल है। अब इसके बाद पृथ्वी की ऊपरी परत को क्या कहते हैं, क्रस्ट कहते हैं। मान लो ये पृथ्वी है, केक है, केक की तरह काट लिया गया है पृथ्वी को, डायग्राम में दिखाना। सबसे ऊपर वाला पोर्शन, जो ऊपर का पोर्शन है ना, उसको क्या कहते हैं, क्रस्ट कहते हैं, क्रस्ट, ठीक है, क्रस्ट, ये वाला भाग जो ऊपर जहाँ पे खेती वगैरह होती है, सॉलिड वाला भाग, पहाड़ पर्वत, ये सारी चीजें क्या है, क्रस्ट कहलाते हैं, ठीक है, ये क्रस्ट के अंदर आते हैं। और फिर दूसरा मेंटल, तो आउटर कोर और इनर कोर, ये पृथ्वी को डिवाइड किया गया है लेयर्स के अकॉर्डिंग, ठीक है, क्रस्ट में। तो पृथ्वी की ऊपरी परत को क्रस्ट या ऊपर पट्टी कहते हैं, ठीक है। इसका निर्माण कैसे हुआ, सैलो मतलब पहाड़ों से, पर्वतों से, पठारों से। और फिर उसके बाद इसका निर्माण और कैसे हुआ है, इसका निर्माण हुआ है खनिजों से हुआ है, ठीक है, खनिज से हुआ है। और सैलो के अपरदन से मृदा का फॉर्मेशन हुआ है, मृदा भी बनी है इसी के थ्रू, ठीक है, मृदा का फॉर्मेशन ऐसे ही हुआ है। पर्पटी, पर्पटी मतलब क्रस्ट के बारे में पढ़ लेते हैं, जानकारी ले लेते हैं।
के बारे में। ये सबसे ज्यादा क्या है, ये ठोस है, बाहरी भाग है और ठोस भाग है। कैसा है? बाहरी है, पृथ्वी का बाहरी भाग है और ठोस भाग। वायु के संपर्क में रहने वाले यही है, पृथ्वी के अंदर जो वायु के संपर्क में रहने वाली चीज है यही है, यही वाला पोर्शन है, यही लेयर है। पृथ्वी के सबसे ऊंची परत यही कहलाएगी, पृथ्वी की सबसे ऊंची परत कौन सी कहलाएगी? यही कहलाएगी। और सबसे ठंडी भी परत यही कहलाएगी, ठीक है। ये क्या रहते हैं? जीवित जीवाणु वगैरह रहते हैं, बैक्टीरिया वगैरह रहते हैं, केचुए वगैरह उसी में ही विद्यमान रहते हैं। पर्वत, पहाड़, मैदान, मृदा, ये सब किस में आते हैं? क्रस्ट में आते हैं। क्रस्ट के बारे में थोड़ा बाकी और क्रस्ट में, क्रस्ट है ना, क्रस्ट, क्रस्ट में क्रस्ट और मेंडल, ये जो लेयर है एक ये है, इसको क्या कहेंगे? क्रस्ट कहेंगे। और इतना तो क्रस्ट है, ये जो पोर्शन है यहाँ तक क्रस्ट है, ध्यान से देखिएगा। और नीचे वाला जो है अपर मेंडल है, अपर मेंडल, ये क्रस्ट है, क्रस्ट, और ये है क्या है? Upper mantle, upper mantle and upper mantle. ये जो पोर्शन है ना, ये वाले पोर्शन, तो अभी मैं क्रॉस ऐसे ऐसे क्रॉस कर रहा हूँ, ये वाले जो पोर्शन है ये क्या है? सॉलिड फॉर्म है। कैसे फॉर्म में है? सॉलिड फॉर्म में, कठोर है, ठोस है, सॉलिड है, सॉलिड फॉर्म। बात समझ में आ रही है? ये जो है लोअर मेंडल, यहाँ से लोअर वाला, लोअर और अपर कोर, ये वाला है लिक्विड पार्ट है। कैसे है? लिक्विड पार्ट में है, द्रव्य अवस्था में, द्रव अवस्था में लिक्विड। और ये जो है कोर वाला, इनर कोर, ये भी सॉलिड पार्ट में है। अब देखो इसमें जो क्रस्ट है ना, क्रस्ट में क्या पाए जाते हैं, किस क्या क्या चीजें पाई जाती हैं सबसे ज्यादा? सियाल से याद रखते हैं, सिया, सियाल, सियाल मतलब सिलिकॉन, सिलिकॉन और एल्युमिनियम पाए जाते हैं क्रस्ट में। क्या पाए जाएंगे? एल्युमिनियम। और ये जो है मेंटल में, मेंटल में क्या पाए जाते हैं? मेंटल में द्रव वाली चीज़ों में क्या पाए जाते हैं? सीमा, तो सीमा से याद करेंगे, सीमा। तो सीमा से क्या चीज़ें, क्या क्या चीज़ें यहाँ पे मिलेगी? सीमा से मिलेंगी S for silicon, सिलिकॉन और M for magnesium, magnesium, ठीक है। और ये जो सॉलिड वाला पोर्शन है, सॉलिड वाले पोर्शन में क्या है, निफे पाया जाता है, कोल प्लस आयरन, लोहा, निफे से, ठीक है। यहाँ तक के क्रस्ट हो चुके हैं। आगे बढ़ते भाई, अब jalmandal की तरफ, हाइड्रोस्फीयर की तरफ पढ़ेंगे। jalmandal में मैंने बताया 2/3 हिस्सा क्या होता है, जल का होता है, ठीक है। पृथ्वी का 2/3 भाग क्या है, जल है। के अंदर क्या है, धरातल जल होते हैं। धरातल देखो, एक तो जैसे हैंडपंप आपने लगे हुए देखे होंगे, धरातल जल भी होंगे, ठीक है, भूमिगत जल, सरफेस वाटर और ग्राउंड वाटर भी शामिल है जल मंडल में, ये भी शामिल है। इसलिए 2/3 भाग होता है जल का, 2/3 भाग भी जल का होता है पृथ्वी का। कैसे पता चला? क्योंकि समुद्र तो है, साथ साथ में जो धरातल जल है, भूमिगत जल है, वो भी में आते हैं, ठीक है। अब धरातल जल के स्रोत क्या क्या है? धरातल जल के स्रोत है महासागर है, सागर है, नदियां हैं, झील है और तालाब है। ये कैसे आ जाते हैं? क्योंकि भाई रिसाव होता है, पृथ्वी पे रिसाव होता है, उसी के थ्रू आते हैं। यहाँ तक बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ते भाई, अब थोड़ा सा परसेंटेज के अकॉर्डिंग याद रख लीजिए, आ सकते हैं। जो जल है ना, जल 71% अगर माना जाए, क्या पृथ्वी का 71% है, पृथ्वी का 71% है जल। जल की बात की जाए, अब जल 71% है तो 71% अगर मैं इसको 100% मान लूँ, 100% मान लूँ, 100% में से ताज़ा जल कौन सा है? ताज़ा और शुद्ध जल जो है 2.5% है, और 97% कैसा है? लाइन वाटर है, लवणीय जल है, खारा खारा पानी है, खारा पानी। यहाँ तक बात समझ में आ रही है? और फिर उसके बाद बाकी जो में आए 2.5% में 70% हिमनद है, ग्लेशियर है, ठीक है ना, हिमनद है बर्फ के रूप में। कैसे है? बर्फ के रूप में, बर्फ के रूप में।
आइस के रूप में। यहाँ तक जानकारी मिल रही है आपको। और फिर उसके बाद जो 30% है, 2.5% का 30% है जल पीने योग्य है, पीने योग्य है, पेयजल है, ठीक। बाकी 97% जो मैंने बताया ये सारा का सारा क्या है, महासागरीय ओशन है, ही है ओशन की फॉर्म, ठीक है। बात समझ में आ रही है आपको? I hope बहुत अच्छे से समझ में आ रही होंगी। और अगर आप स्क्रीनशॉट लेना ले लीजिए। विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है और जल सार्वभौमिक विलायक है, universal solvent, water is universal solvent. ये हर किसी में घुल सकता है। जल एक ऐसी चीज है जो किसी चीज भी घुल सकता है, ठीक है। अब बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है जल का? बॉइलिंग पॉइंट उनका हो जाता है फ़ारेनहाइट में अगर बताया जाए तो 212 में, और इसका बॉइलिंग पॉइंट अगर सेल्सियस में देखा जाए तो 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉइलिंग पॉइंट होता है, अगर जलने लग जाता है, उबलने लग जाती है चीज, ठीक है। अब फिर उसके बाद जल का घनत्व कब ज़्यादा होता है, घनत्व डेंसिटी कब ज़्यादा होती है, डेंसिटी कब ज़्यादा होती है 4 डिग्री सेल्सियस, 4 डिग्री सेल्सियस पे। और वॉल्यूम आयतन कब होता है, वॉल्यूम ये 4 डिग्री सेल्सियस। और हिमांक बिंदु, अब कोई मीडियम में इतना ज़्यादा समझ नहीं सकते, इसके लिए मैं बता देता हूँ, तो है freezing point, freezing point कब होगा 32 डिग्री फ़ारेनहाइट, या इसको 0 डिग्री सेल्सियस भी। अब जल चक्र के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। जल चक्र क्या है, जल चक्र के सबसे पहले जल चक्र के बारे में क्या होगा, सबसे पहले वाष्पन होगा, फिर उसके बाद संघनन होगा, संघनन से अवघटन होगा और फिर वर्षा होगी।
ठीक है। और वर्षा होके फिर अपनी सतह पे पी पे आ जाएंगे, पी पर आ जाएंगे, पर वापसी। भाई ध्यान से देखना, कोई चीज सबसे पहले क्या होगी, महासागर है, महासागर से क्या है, जल यहाँ पे वाष्प के रूप में उठेगा, देखो ऐसे उठ रहा है, ठीक है, वाष्प या पेड़ पौधों से भी उठेगा, ट्रांसमिशन के थ्रू होता है जो एक्स्ट्रा जल होते हैं। और फिर उसके बाद किसका, क्लाउड का निर्माण करेंगे, क्लाउड बादल बनाएंगे, बादल, बादल का निर्माण होगा, बादल हवाओं से घूमते हुए यहाँ आएंगे और पहाड़ों से टकराएंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, संघनन होगा, संघनन होगा, पहाड़ों से टकराएंगे और मतलब ठंडी ठंडी चीज़ों से टकराएंगे, या यहाँ पे तो होगी आगे, तो ये क्या है, बादल स्मोक के फॉर्म हो, फिर यहाँ से क्या होगी, वर्षा करवाएंगे तो यहाँ नदियाँ बनेंगी, नदियों के थ्रू ये महासागरों में जाएंगे, महासागरों से फिर यही प्रोसेस चलता रहता है, इसी को जल चक्र कहते हैं। आगे बढ़ जाते हैं, कृत्रिम वर्षा। वर्षा कैसे होती है? कृत्रिम वर्षा नाम से ही पता चल रहा है, artificial rain, artificial rain, artificial rain. Artificial rain कैसे होगी? सबसे पहले मेघ बीजन, इसी को मेघ बीजन भी कहते हैं, क्लाउड सीडिंग भी इसी को ही कहा जाता है, क्लाउड सीडिंग है। रॉकेट और वायुयान के द्वारा सिल्वर आयोडाइड द्वारा किया जाता है। मतलब ये इसका फॉर्मेशन कैसे, ये बारिश कैसे करवा देता है। यहाँ पे मैंने पिक्चर लगाई हुई है, बादल है, यहाँ पे क्या है, बादल है, बादल, और वायुयान की जो गैसें हैं सिल्वर आयोडाइड के इमिट गैसें निकाल रहा है, तो यहाँ पे ठंडा स्मोक है, जैसे ही गर्म हवा यहाँ पे आई तो ये क्या कर देगा, बारिश के फॉर्मेशन करवा देगा, बूंद के रूप में बदलवा देगा के फॉर्म में, धीरे धीरे क्या हो जाएगी, बारिश होने लग जाएगी यहाँ पे। इसी को क्या कहते हैं, ठीक है। महासागरीय लवणता के बारे में हम जानकारी, सॉल्ट एक महासागर के जल, महासागरीय लवणता क्या होती है, सागर के जल में लवण मतलब सॉल्ट, लवण के अनुपात को क्या कहते हैं, महासागरीय लवणता। सागर के जल में घुले लवण के अनुपात को क्या कहते हैं, महासागरीय लवणता कहते हैं। बात समझ में आ रही है? लवणता को ग्राम प्रति हजार, जैसे अगर 1000 पानी हो, 1000 ग्राम पानी हो या लीटर पानी हो, ग्राम में लेते हैं 1000, ये क्या है, ग्राम पानी हो, वाटर हो। और यहाँ पे क्या हो, मान लो 100 ग्राम सॉल्ट बनता हो, लवण बनता हो, तो क्या कहेंगे, ऐसे ही देखा जाता है। तो प्रति हजार ग्राम के अकॉर्डिंग लवणता चेक करने के लिए, लवणता चेक करने के लिए लाइन सैनिटी चेक क्या करते हैं, 1000 ग्राम को 1000 ग्राम में से औसत कितना होना चाहिए महासागर में, 35 ग्राम होना चाहिए। औसत कितना होना चाहिए, ताकि औसत 35 ग्राम, 35 बारे में कुछ सेट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ये झील जो है लेक, ठीक है, लेक्स के बारे में, वन लेक, वन लेक एक तुर्की लेक है। लवणता इसमें कितनी पाई जाती है, 330 ग्राम पाई जाती है। सर्वाधिक खारे पानी की, खारे पानी की, सर्वाधिक खारे पानी की। मृत सागर, मृत सागर इजराइल और जॉर्डन के बॉर्डर पे पाया जाता है। यहाँ पे कितने हैं, 300 ग्राम लवणता पाई जाती है। और सांभर झील जो राजस्थान का है, ये भी खारे पानी वाली हमारे भारत, ये दोनों कहाँ की है, बाहर की है। ज़्यादा खारे पानी वाली झील कहाँ पे है, यहीं की है, ठीक है। बैटरी, हाँ बैटरी लगा दिया है, आगे बढ़ते हैं। अब महासागर के बारे में पढ़ लेते हैं। महासागर, महासागर क्वेश्चंस के बारे में। तो इसको याद करने का सबसे आसान ट्रिक क्या है, पैसा, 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 PIPAI पैसा, SA। कैसे याद करोगे? P for प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है, ये साइज का अकॉर्डिंग बताया। सबसे बड़ा कौन सा है, प्रशांत महासागर, अटलांटिक सागर, फिर उसके बाद हिंद महासागर, Indian Ocean, I for Indian Ocean, Indian Ocean महासागर, और फिर उसके बाद आर्कटिक महासागर यहाँ पे दिया हुआ है। पैसिफिक ओशन, प्रशांत महासागर दक्षिण है, यहाँ पे दो जगह प्रशांत महासागर है, आप देखो यहाँ पे भी अटलांटिक दो जगह पे है। अब आप बताओ कि सर दो जगह कैसे है, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे हमारी पृथ्वी कैसी है, गोल है, जियोड आकार की, गोल की है, लेकिन मैप कैसा होता है, ऐसा होता है, फ्लैट होता है। तो क्या करा, पृथ्वी को ऐसे खोल दिया गया है मैप के अकॉर्डिंग। इस वजह से जो यहाँ वाली चीजें होती थी, यहाँ पे पे यहाँ वाली चीज़ें ऐसे खोल दी जाएंगी तो क्या होंगी, दो जगह पे हो जाएंगी कि नहीं हो जाएंगी? यहाँ पे जो चीज़ें हैं दो जगह पे मैप पे हो जाएंगी। ये हमें दो जगह दिखाई देता है मैप पे, लेकिन है तो एक ही जगह। बात समझ में? हमारी पृथ्वी कैसी है, गोल है, जियो। बात समझ में? आगे बढ़ जाते हैं। सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने आपको मैप के माध्यम से समझाया है। सारी चीज़ें, हमारा प्यारा भारत, प्यारा भारत हमारा यहीं पे मेरा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you, have a nice day.